अब अच्छों में स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमबर 8 से कोश्चन 8 है हमाई पास में शो देट दा रिलेशन आर इन दा सेट A 1, 2, 3, 4, 5 गिवन बाई R is equal to A, B such that mod of A minus B is even, is an equivalence रिलेशन मनला अब सबसे पहले तो हमको क्या एक सेट A दिया हुआ है जिसमें 1, 2, 3, 4 और 5 element हैं और यह हमाई पास में relation दिया हुआ है और यह show करना है कि एक equivalence relation है उसके बाद आगे हमको बोला गया है कि show that all the elements of 1, 3, 5 मतलब 1, 3, 5 are related to each other कि 1, 3, 5 तो आपस में relate कर रहे हैं and all the elements 2, 4 यह जो सेट 2, 4 इसके elements भी आपस में relate कर रहे है are related to each other but no element 1, 3, 5 is related to any element 2, 4 but यह जो 1, 3, 5 है यह इस 2, 4 से relate नहीं कर रहे है तो चलिए पहले तो हम इसको simplify करते हैं और देखते हैं कि क्या equivalence relation है या नहीं है तो बच्चों यह हमाई पास question में दिया था set A 1, 2, 3, 4, 5 और यह हमाई पास relation दिया हुआ है ठीक है अब सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हमारे relation में जो जो भी ordered pair आने वाले हैं उनको हम लिख देते हैं तो देखिए अब ordered pair कैसे पता चलेगा तो हमाई पास में condition दी हुए कि mode of A minus B यह क्या होना चाहिए एक even number आना चाहिए यह क्या होना चाहिए आपका एक even number होना चाहिए तो अब हम यहाँ A और B की value पूट करते जाते हैं तो सबसे पहले जिसे हम A की जगे 1 रखते हैं तो 1 minus B की value भी हम 1 रखते हैं तो 1 minus 1 क्या आएगा आपका 0 तो यह आपका even number है तो यह हमारा मिल गया एक even number फिर हम तो हमारा order pair क्या हो जाएगा हमारा order pair हम यह लिख सकते हैं A की जगे तो 1 लिख्या हमने और B की जगे भी 1 लिया ओके दूसरा number आप देखें 1 A की जगे 1 रखते हैं B की जगे अगर 2 रखेंगे तो देखें 1-2 आएगा 1 और 1-2 अगर 1 आएगा तो 1 तो even number है नहीं इसलिए वो नहीं लेंगे तो फिर next B की जगे हम कितना रखेंगे 3 तो देखें mode of 1-3 कितना मिलेगा आपको minus 2 और mode of minus 2 हो जाएगा आपका 2 तो 2 even number है इसका मतलब A की value कितनी है हमारी 1 थी और B की value 3 रखने पे हमको even number मिल रहा है तो इस तरीके से हम पूरा relation find out कर लेंगे फिर हम रखेंगे A की जगे 1 रखा फिर B की जगे कितना रखोगे अब देखे 4 रखने पे आएगा आपका answer 1-4 मतलब की आपको मिलेगा 3 minus 3 मिलेगा तो mode of minus 3 हो जाएगा 3 लेकिन हमको तो even number चाहिए तो अब हम 5 रखेंगे तो आपको मिलेगा mode of minus 4 तो मतलब 4 4 हमारा even number है तो दूसरा होगे आपका A की value 1 रखने पे हमको B मिल रहा है A की value 1 और B की value 5 रखने पे हमको एक even number मिल रहा है तो इस तरीके से हम पूरा relation बना देते हैं तो अब बांकी के pairs में डारेक लिक देता हूँ तो क्या-क्या मिला हमको 1,1 1,3 1,5 अब A की जगे हम 2 रख देंगे तो 2 minus 2 होगा 0 ओके फिर 2 minus 4 होता है ये भी हमको एक even number मिलेगा फिर A की value 2 रखने पे B की value क्या रख पाएंगे हम कुछ रख पाएंगे नहीं अब हम 3 लिखते हैं तो A is equal to 3 होगा हम 3 रखेंगे 3 minus 3 हो जाएगा आपका 0 तो ये भी आपका एक pair बनेगा फिर दूसरा 3 और 5 का एक pair बन जाएगा हमारा फिर next number हम रखते हैं एक ही जगे 4 तो 4 और 2 तो हमको क्या मिलेगा एक even number मिल जाएगा फिर उसके बाद में 4 4 इसको minus करेंगे तो 0 ये भी एक even number मिल रहा है फिर हम एक ही जगे लिख देंगे 5 तो 5 minus 1 करेंगे तो हमको मिल जाएगा 4 तो ये भी एक even number मिलेगा फिर 5 और 3 फिर हमको number मिलेगा 5 और 5 तो ये हमने यहाँ पर सारे relations बना लिए अब देख लेते हैं इसमें कोई और number शूटा तो नहीं है तो देखे एक और हम महाँ सब बना सकते थे वो हमने यहाँ पर लिखना भूल गए है क्या 3, A की value 3 रखने पर हम B की value 1 रखेंगे तो 3 minus 1 भी 2 मिलेगा तो 1 हमारा करेंगे यह बन जाएगा तो ये total हमारा relation हो गए अब चेक करते हैं हम इसको कि क्या यह reflexive है या नहीं है तो देखिए reflexive की condition क्या थी हमारी कि इसमें जितने element हो ये जो हमाई पास में set A है इसमें जितने element है वो सब क्या होना चाहिए उनके identity elements यहाँ पर present होना चाहिए तो इसका मतलब ये है कि 1 1, 2 2 3 3 4 4 और 5 5 अगर ये इस relation R में belong कर रहे है तो ये हमारा reflexive होगा अब check करते हैं देखिए 1 1 यहाँ पर लाई कर रहा है 2 2 b इसमें है 3 3 b relation में है 4 4 b relation में है और 5 5 b इसमें है इसका मतलब ये सारे element क्या है है हमारे ये सारे ordered pair हमारे R से belong कर रहे है अब ये R से belong कर रहे है अब सेगर हम चेक करते हैं symmetric तो symmetric के लिए condition क्या होती है हमारी कि अगर कोई number a b जो है वो R से belong कर रहा है तो b a b r से belong करना चाहिए तो अब आप देखिए यहाँ पर सारे number इसे 1 3 है तो 1 3 का inverse क्या है 3 1 है ना इसका inverse क्या होगा 3 1 यहां परेजने है 1 5 का 5 1 वो भी यहां परेजने है 2 4 का 4 2 वो भी यहां परेजने है 5 3 का sorry 3 5 का 5 3 इसका inverse यहां परेजने है तो इसका मतलब यह भी क्या होगा आपका symmetric भी होगा अब इसको हम show किस तरीके से करें तो इसको हम एक general language में इस तरीके से लिख सकते हैं कि let हम मान लेते हैं कि let a b belongs to r a b r से belong कर रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो mode of a minus b है वो क्या है अपने पास में even है ओके तो अगर mode of a minus b even है तो इसका अगर हम reverse कर दें मतलब b minus a b कर दें तो क्या हो जाएगा आपका यह भी even ही number मिलेगा is also even तो जब यह even है तो इसका मतलब क्या होगा b a belongs to r यह भी r से belong करेगा और अगर b a r से belong कर रहा है तो इसका मतलब है कि यह जो हमारा रिलेशन है वो क्या होगा आपका symmetric होगा तो आप बोल देंगे r is symmetric अब r हमको symmetric मिल गया अब हम चेक करते हैं transitive अब देखें transitive के लिए हम क्या माल लेते हैं हम ले लेते हैं let suppose let a b and b c दोनों काई से belong कर रहे है belongs to r तो अगर हम यह show कर दें कि a c जो है वो भी r से belong करता है तो यह transitive हो जाएगा तो देखें a b अगर belong कर रहा है तो इसका मतलब क्या हो कि mode of a minus b is even वो एक even number होगा and b minus c भी r से belong कर रहा है तो इसका मतलब क्या होगा mode of b minus c is even यह b even होगा तो अब आप देखो यहाँ पे भी जो answer मिलेगा वो भी even है और यहाँ जो answer मिलेगा वो भी even है तो किसी even number में से अगर हम even number minus करेंगे तो हमको क्या मिलेगा even number ही मिलेगा तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि जो हमको मिलेगा mode of A-C वो भी क्या होगा? एक even number ही होगा तो जब ये भी even number है तो ये हमारे relation को satisfy कर रहा है इसलिए हम बोल सकते हैं कि A, C ये भी क्या होगे? R से belong करेंगे इसलिए क्या होगा? therefore, R is transitive अब ये तो हमने एक general form में लिख दिया फिर भी समझने के लिए आपको मैं इस relation में एक चीज़ लिखा देता हूँ जिसे suppose हम मानते हैं कि 1, 3 ओके हमने A, B ले लिया 1, 3 ये आपका R से belong कर रहा है ओके इसको मैंने माना A और इसको ले लिया B तो अब अगला कोई सा element ऐसा ले लेते हैं जो हमारा 3 से start हो तो मैं इसको ले लेता हूँ B और C अब देखिए आपके पास B की value भी है 3 है इधर भी B की value 3 है तो इसका मतलब जो AC हो कितना आना चाहिए 1 और 5 तो देखो यहाँ पे ये AC 1 और 5 बिलोंग कर रहा है इस तरीके से आप किसी को भी check करेंगे तो सारे elements जो हैं वो आपके transitive मिलेंगे तो इसलिए हम बोल सकते हैं therefore R is transitive अब देखिए ये reflexive भी है symmetric भी है और transitive है इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये relation क्या होगा आपका तो ये equivalence भी होगा तो hence R is an equivalence relation इसलिए हम इसको equivalence relation बोलेंगे अब देखिए नेक्स हमाई पास question में क्या बोला गया था question में हम से बोला गया था कि next हमको show करिये show that all the elements of 135 are related to each other हमको ये show करना कि 135 जो है वो आपस में relate करेंगे ओके तो ये हमाई पास set हो गया 135 अब देखिए ये आपस में relate कर पाएंगे और नहीं कर पाएंगे तो हमारे पास relation क्या दिया था relation यही दिया था हमारे पास में कि mode of a minus b क्या है एक even number होना चाहिए तो इसमें जितने भी element है उसमें से आप देखे minus करके देखिए 1 minus 3 करेंगे तो आपको मिलेगा minus 2 और mode of minus 2 क्या होगा मतलब even number मिलेगा फिर आप 1 minus 5 करेंगे तो भी आपको even number मिलेगा फिर 3 minus 1 करेंगे तो भी even number मिलेगा 5 minus 1 करेंगे तो 4 वो भी एक even number है मतलब यह सारे numbers क्या हो रहे हैं आपस में relate कर रहे हैं तो इसलिए हम लिख देंगे कि यह सारे number आपस में relate करेंगे ओके और reason क्या होगा तो reason ही होगा कि modulus of जो इनका अगर हम difference निकालें तो modulus of the difference वो क्या मिलेगा आपने को एक even number ही मिल रहा है difference between any two element आप किसी भी दो element को ले लो सब के बीच का जो difference होगा वो कितना होगा आपका even ही मिलेगा तो will be even तो उसको हम इस तरीके से लिख देंगे कि modulus of the difference between any two element will be even इनके बीच के जो modulus का difference होगा वो even number होगा आप देखिए next check करते हैं next set हमारे पास में क्या दिया हुआ है next set में दिया है मैं पास में 2 और 4 अब यह आपस में relate करेगा क्या तो देखिए 2 minus 4 minus 2 मिलेगा तो minus 2 मतलब mode of minus 2 मतलब 2 तो वो भी एक आपका even number है और उसका उल्टा कर देंगे 4 minus 2 तो 2 भी आपका एक even number है तो मतलब यह दोनों element भी आपस में relate कर रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि all the elements of the set 2,4 are related to each other यह भी क्या होगा आपस में relate करेंगे तो इसमें भी आप एक statement लिख देंगे यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि क्यों होगा यह आपस में relate तो as all the elements आप देखिए इसमें सारे elements even number हैं तो even number में से आपको even number minus करोगे तो even number ही मिलेगा तो as all the elements of this subset are even इसके सारे elements क्या हैं even हैं तो even में से तो हम कुछ भी minus करेंगे तो even ही मिलेगा अब last चीज़ हम से बोला गया था कि यह बताओ कि जो दोनों set हैं आपके 1,3,5 और 2,4 यह दो set दिये वे हैं यह आपस में relate नहीं करेंगे यह हमको show करना है तो देखिए हमारे पास यह जो set है इसके जितने भी elements से वो सब क्या हैं आपके odd numbers है और यह वाले जो set हैं इसमें जितने भी elements से वो सब क्या हैं आपके even number है अब आप देखो किसी भी odd number में से even number minus करोगे तो हमको कहीं पे भी even number नहीं मिल पाएगा इसलिए ये दोनों आपस में relate नहीं कर पाएगा क्योंकि हमारा relation नहीं क्या है relation यहीं बोल रहा है कि आपका a minus भी क्या होना चाहिए even number होना चाहिए लेकिन अगर हम इनको आपस में minus करेंगे तो हमको even number नहीं मिलेगा तो आप देखे जो भी हमारा relation बना था हमने यहाप यह relation लिखा था ना इस relation में आपको कहीं भी ऐसा number नहीं मिलेगा मतलब कि जैसे 1 और 2 मतलब एक even और एक odd number कहीं पर आता हो वो आपको कहीं भी ऐसा दिखाई नहीं देगा या तो दोनो odd number होंगे या दोनो even number होंगे चेक कर दीजे यहाँ 11 ओडे दोनो 13 ओडे 15 ओडे 22 दोनो even number है 24 दोनो even है 31 दोनो odd number है ओके तो कहीं पर भी यह दोनो subset आपस में relate कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं reason क्या है कि इन दोनो दोनों subsets का difference कभी भी even number नहीं होगा तब इसका हम statement लिख देते हैं तो statement में हम लिख देंगे as all the elements as all the elements of subset 1, 3, 5 इसके सारे elements क्या हैं? odd है, are odd and all elements of subset 2, 4 are even इसके सारे elements क्या हो गए आपके? even है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि thus the modulus of the difference between the two elements मतलब इन दोनों के बीच का जो difference है, वो आपको क्या है? even number नहीं मिलेगा तो between the two elements will not be even वो कभी आपको even number नहीं मिलेगा अब नेक्स question number 9 9 देखे, क्या दिया है? show that each of the relations are in the set A is equal to x belongs to z such that 0 is less than or equal to X is greater than or equal to 0 and less than or equal to 12 given by the relation यह दो हमाँ पास relation दिये हुए है और यह show करना है कि equivalence relation है आपको show करना है कि equivalence relation है and find the set of all the elements related to 1 in each case तो देखिए हम नहीं यहाँ पे यह set A लिखा set A हमाँ पास में X belongs to Z और यह condition है कि X की value जो है 0 या 0 से greater होगी and less than 12 होगी तो सबसे पहने तो इस set को हम समझ लेते हैं लिख देते हैं अब Z क्या है आपके बास में तो Z क्या होंगे आपके सारे integers होंगे अब देखिए तो integers में तो positive और negative number दोनों आते हैं लेकिन यहाँ पर condition यह है कि X की value 0 या 0 से greater होना चाहिए और 12 से के equal होना चाहिए उससे छोटी होना चाहिए तो इसका मतलब set A में क्या-क्या number हो सकते हैं क्या-क्या elements होंगे हमारे तो set A में 0 से लेके तो 12 तक के सारे number लाई करेंगे 8, 9, 10, 11 और 12 12 और 0 दोनों हमको consider करना है क्योंकि condition है equal to तो यह हमारे set रेके सारे element हो गए अब हमारे पास first relation दिया होगा है first relation क्या है तो first relation है r is equal to a b such that mod of a minus b is a multiple of is a multiple of 4 कि mod of a minus b 4 का multiple होना चाहिए तो अब आप देखिए कि अगर हम a minus b करते है मतलब कोई भी number a minus b करेंगे तो वो क्या होना चाहिए 4 का multiple होना चाहिए यह condition हमारी fulfill होना चाहिए तो आप सबसे पहले हम इसको check करना है equivalence check करना है हमको तो equivalence check करने के लिए पहले क्या check करेंगे हम reflexive है या नहीं है तो देखिए reflexive के लिए हमारी condition क्या होगी a minus यह होना चाहिए ना कि अगर मालो mode of a minus a b की जगे भी अगर मैं a रख दूँ तो mode of a minus a कितना होगा 0 होगा तो 0 is a multiple of 4 होगा ना mode of a minus a कितना मिलेगा अपने को 0 मिलेगा और 0 तो multiple of 4 है तो is a multiple of 4 तो इसलिए क्या हो जाएगा इसलिए यह reflexive होगा तो हम इसलिए हम बोल देंगे कि जब यह 0 है तो यह 4 का multiple हो रहा है इसलिए हम बोलेंगे A और A belongs to R और अगर A और A जो है बिलोंग करता है R से तो इसका मतलब होगा कि R is reflexive R हमारा reflexive होगा अब सेगन हम चेक करते हैं symmetric के लिए तो symmetric के लिए हम suppose माल लेते हैं कि let AB belongs to R AB R से बिलोंग कर रहा है तो अगर AB R से बिलोंग कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि mode of A minus B क्या है is a multiple of 4 वो एक 4 का multiple होगा अब देखे mode of A minus B लिखे या mode of B minus A लिखे answer तो दोनों का same ही आना है तो इसका मतलब अगर mode of A minus B 4 का multiple है तो mode of B minus A B 4 का multiple होगा is a multiple of 4 तो अगर mode of B minus A 4 का multiple होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि जो B और A है वो आपका क्या होगा belongs to R वो आपका R से बिलोंग करेगा अब देखे AB भी R से बिलोंग कर रहा है और हमने यह भी शो कर दे कि BA भी R से बिलोंग कर रहा है इसका मतलब R और R इन्वर्स दोनों जो है R से बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि R आपका क्या हो जाएगा symmetric हो जाएगा तो हम बोल सकते हैं कि R is symmetric R आपका symmetric मिल गया अब transitive हम चेक करते है तो transitive के लिए again हम suppose कर लेते हैं कि let AB AB जो है आपका AB और BC दोनों काई से बिलोंग कर रहे है belongs to R यह दोनों R से बिलोंग कर रहे है तो यह दोनों अगर R से बिलोंग कर रहे है इसका मतलब यह हुआ कि mod of A minus B is A multiple of 4 यह 4 का multiple होगा and B minus C B R से बिलोंग कर रहे है इसका मतलब यह हुआ कि B minus C mod of B minus C is A multiple of 4 यह भी 4 का multiple है ओके तो अगर यह भी 4 का multiple है और mod of B minus C भी 4 का multiple है तो इसका मतलब हम यह बोल सकते हैं कि जो mod of A minus C होगा भाई वो भी 4 का multiple होगा तो वो भी 4 का multiple होगा तो is the multiple of 4 अब यह भी 4 का multiple होगा इसका मतलब यह हुआ that is A C जो है वो काई से बिलोंग करेगा आपको belongs to R अब देखें A B और B C तो R से बिलोंग करी रहे थे हमने यह शो कर दिया कि A C भी जो है R से बिलोंग कर रहे है तो इसलिए क्या हो जाएगा आपका हम बोल सकते हैं कि R is transitive R हमारा transitive होगा अब R transitive है तो जब यह relation हमारा reflexive, symmetric और transitive तीनों है तो इसलिए आपका R जो है वो equivalence भी होग जाएगा तो इसलिए हम बोल देखेंगे R is an equivalence relation R आपका equivalence relation होगा अब देखें यहाँ पर हमको एक चीज़ और find करना है इसलिए बोली ती गई थी क्या बोला गया है question में question में हमको बोला गया है कि find the set of all elements related to one in each case आपको सारे elements और find करना है जो set में one से relate कर रहा है तो हम इसका अगर set लिखते हैं ओके तो set क्या बनेगा आपका अगर हम इसका एक set बनाएंगे तो set में क्या क्या होगा तो देखो अगर हम a की जगे one रखते हैं तो one minus one अगर b की value भी हम one रखते हैं तो one minus one क्या मिलेगा आपको जीरो तो zero four का multiple है ओके फिर हम a की value one रखते हैं तो a की value one रखने पे अब क्या number रखें कि हमको जो four का multiple मिल जाए तो देखे one minus five करेंगे मतलब की अगर b की value में five रख दूँ तो क्या मिलेगा हमको one minus five मतलब की four minus four मिलेगा तो ये एक four का multiple हुआ ओके फिर one और nine आपको मिलेगा minus करने पे eight तो mode of one minus nine क्या हुआ eight मिलेगा तो वो भी क्या है आपका four का multiple हुआ तो इसका मतलब हमारे set में क्या क्या होंगे ये तीनो order pair होंगे तो अब इसमें पूछा था कि इसमें कौन-कौन से element आ रहे है तो इस set में कौन-कौन से elements है तो देखे एक तो one आ रहा है इसमें दूसरा कौन सा number आ रहेगा five आ रहा है और एक nine आ रहा है ये तीन elements इस पूरे set में present है ये हमको बताना था अब second हमारे पास में relation दिया वाए r is equal to a b such that a is equal to b ये हमारे पास condition है अब check करते हैं हम reflex ही हुए या नहीं है तो देखिए a और b दोनों जो हैं आपके equal हैं तो अगर हम b की जगे भी a रखेंगे तो दोनों equal ही होंगे ओके तो इसका मतलब ये हुआ कि since a और a a के ही equal होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि इस condition को fulfill कर रहा है तो that is a और a वो क्या होंगे आपके r से belong कर जाएंगे और ये r से belong कर रहा है इसलिए कि आप बोलेंगे हम r is reflexive r हमारा reflexive हो जाएगा फिर second चीज़ हम check करते हैं symmetric तो symmetric के लिए क्या हम suppose करते हैं हम मालने थे कि late हमने बोला कि a b जो है वो r से belong कर रहा है तो a b r से belong कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि a is equal to b तो अगर a is equal to b है तो इसको हम b is equal to a b तो लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं तो b is equal to a हो गया इसका मतलब यह हुआ कि b और a belongs to r according to relation यही है ना कि a is equal to b है तो यहाँ पर a b मिलेगा हमको तो b a है तो b a आपका symmetric r हमारा symmetric हो गया अब transitive चेक करते हैं तो देखिए उसके रहे हम क्या माल लेंगे कि let a b and b c यह क्या है r से belong कर रहे हैं तो अब a b अगर r से belong कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि a is equal to b है और b c जो है वो r से belong कर रहा है इसका मतलब यह होगा कि b is equal to c होगा अब a b के बराबर है और b c के बराबर है इसका मतलब हम लिख सकते हैं कि a और c भी आपस में equal होंगे और a is equal to c है इसलिए हम बोल सकते हैं कि according to relation a c b जो है वो r से belong कर जाएगा तो यह अगर r से belong करेगा तो therefore r is transitive r को हम transitive बोलेंगे अब यह relation क्या है reflexive symmetric और transitive तीन हो है इसलिए हम इसको क्या बोल देंगे कि यह आपका एक equivalence relation हो गया hence r is an equivalence relation आप एक equivalence relation है अब इसमें हमको एक चीज़ों शो करना है कि इसमें जो set होंगे जो events related होगा वो कुन कितने elements होंगे तो देखें कंडिशन यहाँ पर क्या दियूँ है इस relation में a is equal to b होना चाहिए इसका मतलब अगर हम यहाँ पर इसका set बनाते है तो इसके set में क्या क्या element होगा तो देखें a is equal to मतलब 1 is equal to 1 होना चाहिए तो a की value 1 रखने पे b की value भी क्या आएगा 1 आईगी इसके अलाबा कोई और इस set में ordered pair नहीं होगा तो इसका मतलब इस set में कौन कौन से element होगी तो इस set में सिर्फ एक ही element हुआ 1 इस set में क्या मिल रहा है हमको एक ही element मिल रहा है 1 तो यह होगा आपका answer अब देखें question number 10 question number 10 में हमाँ पास में दिया हुआ है कि give example of a relation which is आपको example देना है सबसे पहले which is symmetric but neither reflexive nor transitive तो हमको यहाँ पे एक ऐसा example देना है कि वो आपका symmetric हो लेकिन reflexive और transitive नहीं हो ओके तो हम यहाँ पे कोई भी set ले लेते हैं suppose मान लो जो है मैंने एक set लिया a जिसमें में पास element है मैंने माना 5, 6, 7 यह तीन element में ले लेता हूँ अब यहाँ मुझे relation लिखना है तो relation इस तरीके से लिखना है कि वो सबसे पहले देखो reflexive और transitive नहीं होना चाहिए symmetric होना चाहिए तो reflexive और transitive नहीं होगा इसका मतलब क्या होगा कि उसमें 5, 5, 6, 6 और 7, 7 नहीं होना चाहिए ठीक है और symmetric होना चाहिए मतलब उसका inverse होना चाहिए तो inverse क्या तो मैं इसमें से suppose मैं यह लिख देता हूँ 5, 6 ओके अब इसका inverse क्या होगा 6, 5 मतलब वो इस relation में belong करना चाहिए ठीक है तो यह मेरा क्या हो गया अब आप देखो यह एक example मिल गया हमको यह reflexive नहीं है क्योंकि यहां पर 5, 5, 6, 6 और 7, 7 present नहीं है और यह symmetric है क्योंकि 5, 6 उसका inverse 6, 5 भी यहां पर present है फिद यह transitive है क्या तो देखे transitive भी नहीं है क्यों? क्योंकि यहां 5, 6 और उसका 6, 5 है है ना तो A, B, B, C तो 5, 5 यहां पर present होता तो यह transitive हो जाता लेकिन यह भी transitive भी नहीं है तो यह हमारा एक example हो गया फिर दूसरा example हमको बोला गया है second में कि आपको यह बताना है एक ऐसा example बताईए कि वो transitive हो बट neither reflexive nor symmetric ओके transitive तो हो लेकिन symmetric और reflexive नहीं हो तो एक ऐसा example थो हम यहां पर भी एक set एजिम कर लेते हैं suppose एक set मैंने ले लिया उस set में क्या क्या है elements आपके पास में 1, 2, 3 ओके अब हमको इस तरीके से relation लिखना है कि वो आपका symmetric और transitive sorry symmetric और reflexive नहीं होना चाहिए transitive होना चाहिए तो देखे यह कब possible है यह ऐसी condition में possible है कि जब हमारा a और b कभी भी equal ना हो तो वो reflexive नहीं होगा तो उसको समझने के लिए मैं के relation लिखता हूँ r is equal to हम suppose मानते general form में लिखता हूँ a b ओके तो a b की condition क्या होना चाहिए यह condition होना चाहिए कि अगर हम a को जो है छोटा रख दे b से तो अब देखे कभी भी a और b बराबर हो पाएंगे क्या नहीं हो पाएंगे तो इसके कारण क्या होगा यह कभी भी हमारा reflexive नहीं बन पाएगा फिर दूसरी condition है हमको यह शोगना कि symmetric भी ना हो तो देखे अगर a इसमें हमेशा a चोटा होना चाहिए तो अगर a भी इसमें belong करेगा तो b a इसमें belong नहीं कर पाएगा तो वो condition भी हमाई यहां पर fulfill नहीं होगी ओके और transitive में यह fulfill हो जाएगी तो उसको में चेक करके देख लेते हैं तो देखे अगर हम यहां पर relation बनाते हैं यह हमने relation लिखा तो इस set के हिसाब से हमारा relation क्या बनना चाहिए 1 रखेंगे तो 1, 2 ओके क्योंकि big की value जो है greater होना चाहिए फिर उसके बाद में हम यहां पर लिख लेते हैं 1, 3 एक set यह भी बन जाएगा ना क्योंकि यह p क्या है हमारा 3 greater है 1 से फिर 2, 3 यह हमारे सारे elements मिल रहे हैं हमको अब check कर लो आप देखो क्या इसमें 1, 1 2, 2 और 3, 3 बिलोंग कर रहे हैं तो देखिए यह बिलोंग नहीं कर रहा है ओके इसलिए क्या होगा इसलिए R is not reflexive यह R आपका reflexive नहीं हुआ ठीक है फिर आप देखो कि यहां पर 1, 2 जो है बिलोंग कर रहा है 1, 2 belongs to R सुरी मैं वापस से लिख दिता हूँ 1, 2 जो है आपका बिलोंग कर रहा है R से ठीक है बट क्या इस relation में 2, 1 बिलोंग कर रहा है तो 2, 1 तो बिलोंग नहीं कर रहा है इस relation में देख लीजए कहीं पर 2, 1 मिल रहा है तो 2, 1 इसमें नहीं है तो 2, 1 does not belongs to R इसका मतलब क्या हुआ कि R is not symmetric कि R आपका symmetric भी नहीं होगा ठीक है अब transitive चेक करते हैं तो देखे transitive के लिए क्या condition होती है अपनी A, B और B, C बिलोंग करना चाहिए तो यहाँ पे इसको अगर हम A माल लेते हैं और इसको B लेते हैं तो फिर दूसरा number क्या होगा आपको क्या मिलेगा यह order पे लेना पड़ेगा B, C ओके तो इसका मतलब हम यहाँ पे लिख देंगे 1, 2 और 2, 3 बिलोंग कर रहा है तो 1, 2 and 2, 3 बिलोंग स्टू R तो अब A, C मतलब यह तो होगा आपका A, B और यह होगा आपका B, C यह अगर R से बिलोंग कर रहा है तो यह A और C, B, R पे बिलोंग करना चाहिए इसका मतलब है कि यह 1 और 3 अगर R से बिलोंग कर जाएगा तो यह हमारा ट्रांजिट्टी हो जाएगा अब देखे 1, 3 बिलोंग कर रहा है R से तो यहाँ पे 1, 3 प्रेजेंट है तो हम बोल सकते हैं 1, 3 बिलोंग स्टू R इसलिए क्या हो जाएगा आपका therefore R is ट्रांजिट्टीव तो हमने शो कर दिया कि R जो है रिफ्लेक्सिव नहीं है R सेमेट्रिक भी नहीं है but R is ट्रांजिट्टीव थर्ड थर्ड में हमसे बोला गया है कि रिफ्लेक्सिव एंड सेमेट्रिक but not ट्रांजिट्टीव मतलब कि हमको एक ऐसा एक्जामपल बताना है जो रिफ्लेक्सिव और सेमेट्रिक तो हो but ट्रांजिट्टीव नहीं तो इसके लिए भी हमें एक सेट कंसिडर कर लेते हैं कि सपोज हमने एक सेट लिया ए उसके अंदर हमाँ पास में एलिमेंट है 1, 2 और 3 अब देखिए हमारा सबसे पहली चीज़ क्या है रिफ्लेक्सिव होना चाहिए तो अगर हम रिलेशन लिखें तो रिफ्लेक्सिव कब होगा जब उसमें 1, 1, 2, 2 और 3, 3 तीनों होना चाहिए तो हमने एक रिलेशन लिख दिया जिसमें की 1, 1, 2, 2 और 3, 3 ये तीनों प्रेजेंट है तो इसका मतलब अब ये रिलेशन क्या बन क्या अपना रिफ्लेक्सिव मिल गया अब सेगंड चीज़ आती ही सिमेट्रिक तो सिमेट्रिक कब होता है जब R और R इन्वर्स प्रेजेंट हो तो इस रिलेशन में मैं एकोर बना देता हूँ 1, 2 तो इसका इन्वर्स 2, 1 भी यहां प्रेजेंट होना चाहिए और फिर हम एकोर रिलेशन में बना देते है 2, 3 तो इसका इन्वर्स 3, 2 भी यहां प्रेजेंट होना चाहिए इसका मतलब अब रिलेशन क्या होगी आपका यह रिलेशन हमारा सिमेट्रिक भी हो गया क्योंकि देखें 1, 2 इसका इन्वर्स 2, 1 यहां प्रेजेंट है और 2, 3 है तो उसका इन्वर्स 3, 2 भी हमने यहां प्रेजेंट हुआ है अब हम चेक करते हैं ट्रांजिटिव तो देखें मैं इसको A मान लेता हूँ और यह B मतलब A की वेल्यू में यह पास 1 है और B की वेल्यू 2 है और फिर अगला नंबर हमको ऐसा लेना है BC तो B की वेल्यू भी 2 होना चाहिए तो मैं इसको लेता हूँ B और C अब आप देखें कि AB और BC दोनों इस रिलेशन में प्रेजेंट है तो अगर AC यहां प्रेजेंट होगा तो ही यह ट्रांजेट्यू होगा Otherwise नहीं होगा और हमको बताना है कि यह ट्रांजेट्यू नहीं है तो देखें AC A कितना है 1 और C कितना है 3 मतलब 1 और 3 क्या 1 और 3 इस रिलेशन में कहीं पे आ रहा है अब next fourth question में हमको बोला गया है कि ऐसा example बताईए जो reflexive और transitive हो बट symmetric नहीं हो ओके तो इसके लिए हमने set consider किया है कि let A is equal to 1, 2, 3 एक हमाई पास में set है अब देखें इसके लिए हमको relation लिखना है तो relation कैसे लिखें तो सबसे पहले हमको देखना है कि reflexive show करना है इसका मतलब reflexive के लिए हमको इस relation में 1, 1, 2, 2 और 3, 3 तीनों रखना पड़ेगा तब जाके relation हमारा reflexive होगा फिर हमको देखिए symmetric नहीं होना चाहिए symmetric नहीं होना चाहिए मतलब inverse नहीं होना चाहिए तो जैसे मैं एक number लिखता हूँ 1, 2 यह हमने एक order पेजर यहां पे लिखा 1, 2 तो इसका inverse हम 2, 1 यहां पे नहीं लिखेंगे अगर हम 2, 1 लिख देंगे तो यह symmetric बन जाएगा लेकिन हमको इसको symmetric नहीं बनाना है इसलिए हमने सिर्फ 1, 2 लिखा अब देखिए अब हमको इसको transitive बनाना है तो हमने दो चीज तो यहां पे show कर दी अब transitive चेक करना है तो transitive उसको बताना है कि यह transitive है तो देखिए हमने इसको A और B माना तो हमको BC भी यहां लिखना पड़ेगा तो BC क्या होगा मतलब B की value भी आपको 2 ही रखनी पड़ेगी यहां पे और C कितना ले लेंगे हम 3 तो यह बन गया आपका AB और BC अब इसको अगर transitive बताना है तो A और CB यहां present होना चाहिए मतलब A कितना है अपने पास में 1 और C कितना है 3 इसका मतलब 1 और 3 भी यहां पे present होंगे तब जाके यह हमारा A, C मिलेगा तो अब यह relation क्या बन गया आपका transitive बन गया क्योंकि यह A, B, B, C और A, C यह तीनो present है इसलिए हम इसको बोल सकते हैं कि relation हमारा reflexive भी है transitive भी है और symmetric नहीं है अब देखें next question number fifth तो fifth में हमसे बोला गया है कि ऐसा एक example दीजिए जो symmetric हो और transitive हो but reflexive नहीं हो तो हम इसके लिए एक state consider कर लेते हैं तो suppose हमने एक state माना जिसमें हमारे पास element है 5, 6 हम दो ही element यहां पे ले लेते हैं अब बच्चों हमको यहां पे इसको सबसे पहले क्या show करते हैं हम symmetric की condition रखते हैं क्योंकि हमको symmetric show करना है तो symmetric कब होगा तो देखें अगर 5, 6 और उसका inverse 6, 5 present होगा तब यह symmetric बन पाएगा तो इसका मतलब यह दोनों जो है order pair इसमें present होगे तो यह relation हमारा आप symmetric हो गया अब transitive चेक करते हैं तो देखें transitive के लिए क्या होना चाहिए A, B, A कितना अपने पास में 5 B है 6 और इसको मालनें के B, C जो है अपना क्या हो गया B की value 6 हो गई और C की value 5 तो अब यह A, B, B, C के form में मिली है हमको तो अब इसको अगर हम transitive बनाना है तो A, C भी यहां present होना चाहिए अब A, C कितना बनेगा A की value 5 है और C की value भी 5 है इसका मतलब यहां पर 5 और 5 भी लिखना पड़ेगा तब जाके यह transitive बनेगा तो देखें, symmetric भी हो गया है अब यह transitive हो गया है कि जितने element होते हैं वो सबकी identity element यहां पर present होना चाहिए मतलब देखो 5,5 और 6,6 present होना चाहिए 5,5 तो है, लेकिन 6,6 नहीं है इसलिए reflexive नहीं होगा तो यह हमारा की example हो गया जो symmetric है, transitive है, but reflective sorry, but reflective नहीं है आप देखें, next question है question number 11 show that the relation R in the set A of point in a plane given by R is equal to PQ such that distance of the point P from the origin is same as the distance of the point Q from origin is an equivalence relation तो देखें, हमारा पास क्या दिया हुआ है एक set A दिया है, जिसके अंदर points है जो भी plane में points है वो सारे उस set के अंदर होंगे और relation इस तरीके से दिया हुआ है कि जो PQ है, उनकी origin से distance equal है, और अपने कोई शो करना है कि एक equivalence relation है उसके बाद second चीज़ हमको दी हुई है further show that the set of all the points related to a point P not equal to 00 is the circle passing through P with origin as center ओके, अब देखें बच्चो question number 11 question 11 में हमारा पास में क्या दिया हुआ है तो पहले तो हमने क्या करा रहा है जो question 11 उसको दो part में divide कर लिया है तो first part में हमने उसको ये बोला गया है कि एक set A है जिसके अंदर हमारा पास points हैं जो एक plane में जितने की points हैं वो लाई कर रहा है और relation इस तरीके से दिया हुआ है PQ such that distance of the point from the origin is same as the distance of the point Q from the origin मतलब कि origin से P और Q जो points होंगे उनकी distance सेम होगी ये अपने पास में relation दिया है अब हमको इसको पहले equivalence शो करना है उसके बाद हम इसके second part को समझेंगे तो सबसे पहले आप देखें अगर इसको equivalence शो करना है तो हमको इसको reflexive, symmetric और transitive शो करना पड़ेगा तो सबसे पहले हम check करते है reflexive के लिए अब देखें, point क्या है, P2 है ना, अब एक plane में infinite points हो सकते है तो हम माल लेते हैं, ये एक हमाई पास में कोई point है, कुन सा P, तो P और P अगर इस relation में belong करेगा तभी ही ये reflexive हो पाएगा अब देखें, क्या P पी इस relation में belong कर सकता है तो देखें, अगर हम origin से बात करें, suppose ही हमाई पास एक origin है ओके, ये हमने एक plane बना दिया, ये इसके coordinate हो गए 00, तो यहां से अगर हम कोई point लेते हैं, यहां पे suppose P है, ओके, तो देखें इस P के जो P point है, उसकी image क्या होगी, वो भी same ही होगी मतलब एक ही point है, उसकी distance तो equally होगी न, origin से तो इसलिए हम बोल सकते हैं यहां पे, कि distance of the same point P from the origin is always same, बाई, एक point की जो origin से distance है वो तो हमेशा same ही रहने वाली है तो इसलिए हम बोल सकते हैं पी-पी जो है अपना R से बिलोंग करेगा तो क्यों करेगा इसका reason आप नीचे लिख दीजे as, अब मैं reason लिख देता हूँ तो यह हमने reason लिख गया as distance of same point P from origin is always same, कि origin से एक point की distance हमेशा same ही रहने वाली है, उसमें कोई change नहीं होगा, तो इसलिए अपना PP इससे बिलोंग कर रहा है, तो जब PP हमारा relation से बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब R क्या हो जाएगा आपका therefore हम कह सकते हैं कि R हमारा reflexive है हब second हम check करते हैं condition क्या यह symmetric है तो देखे, symmetric के लिए क्या condition होती तो हम सबसे पहले मान लेते हैं कि let PQ PQ कोई दो point है जो हमारे relation से बिलोंग कर रहे है तो यह PQ हमारे दो point है जो relation से बिलोंग कर रहे है अब देखे, PQ relation से बिलोंग कर रहेगा इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब यही होगा कि जो PQ की distance है, origin से वो same रहने वाली है तो मैं इस statement को लिख देता हूँ यहाँ पर तो बच्चों मैंने statement लिख दिया जैसा हमारे पास relation में दिया था वही statement मैंने यहाँ पर as it is लिख दिया कि distance of the point P from the origin is same as the distance of the point Q from origin क्योंकि हमारा PQ relation से बिलोंग कर रहा है अब देखिए कि P और Q की distance बराबर है तो फिर Q और P की distance भी equally होगी, तो इसी relation को मैं ऐसा भी लिख सकते हैं कि distance of the point Q P की जगे हम Q के लिख दें और Q की जगे P लिख दें एक ही बात है न भाई, PQ की distance बराबर है और Q P की distance बराबर है दोनों बात को दोनों का meaning तो same ही है तो अब हम इसको statement को वापस से लिख देते हैं इस तरीके से तो हमने statement वापस से लिख दिया कि distance of the point Q from the origin is same as the distance of the point P from origin अब देखिए इस relation से हम क्या बोल सकते हैं, अब इस relation से हम यह बोल सकते हैं कि Q P जो है वो भी आपका इस relation से बिलोंग करेगा ओके, तो Q P भी अगर R से बिलोंग कर रहा है तो P Q इसमें अल्रेड़ी पहले से बिलोंग कर रहा था और अब हमने यह show कर दिया कि Q P भी जो है R से बिलोंग कर रहा है तो Q P अगर R से बिलोंग करेगा तो हम बोल सकते हैं कि यह R जो है वो क्या होगा तो therefore R is symmetric अब R को हम symmetric बोल सकते हैं अब हम चेक करते हैं transitive के लिए तो देखे transitive के लिए हम क्या मानेंगे तो हम suppose करते हैं कि PQ और QR दो number हैं यह क्या हैं यह दोनों हमारे pairs relation से belong कर रहे हैं अब PQ जो है R से belong कर रहा इसका मतलब P और Q की distance origin से equal है और QR भी R से belong कर रहा इसका मतलब Q और R की जो distance है वो भी origin से equal है ठीक हैं तो अब हमको P और R भी अगर इस relation से belong कर जाएगा तो यह transitive होगा तो देखें suppose यह आपका origin हो गया O यहां से P और Q इन दोनों की distance equal है मैं माल लेता हूँ suppose समझने के लिए कि दोनों की distance कितनी है 55 units है तो जो यह second relation क्या बोलता है Q और R तो यह हमने एक point ले लिया R तो Q और R यह भी जो है equal distance पर मतलब इसकी distance भी कितनी होगी 5 unit तो देखिए P Q और Q R P Q दोनों जो है equal थे Q R दोनों equal थे तो इसका मतलब P और R भी equal distance पर ही होगे दिख रहा है न दोनों की distance यह होगी equal होगी तो इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर जो आपका P और R है वो भी relation से belong कर जाएगा तो अब हम इसके statement लिख देते है तो बच्चों यह हमने यहां पर statement लिख दिया किस तरीके से the distance of the point P and Q from the origin is same क्योंकि P Q हमारा R से belong कर रहा था इसलिए P और Q की distance origin से same होगी और साथ में Q R भी हमारा R से belong कर रहा है इसलिए Q R की distance भी same होगी तो उसके लिख दिया and also the distance of the point Q and R from the origin is same अब देखे P Q और Q R दोनों की distance बराबर है इसलिए P और R की distance भी जो है P और R की distance भी origin से equally होगी तो उसके लिए हमने statement लिख दिया है distance of the point P and R from the origin is same तो आपको इस तरीके से statement लिख देना है अब देखे जब P और R भी हमारा जो है same distance पे इसका मतलब P R जो है आपका relation से बिलोंग करेगा तो इसलिए हम लिख सकते हैं कि that is P R belongs to R अब P R हमारा जो है R से बिलोंग करेगा इसलिए हम बोल सकते हैं therefore R is transitive इसलिए R हमारा क्या हो जाएगा transitive हो गया अब देखिए यह relation अलरेडी हमने इसको symmetric भी शो कर दिया है reflexive भी शो कर दिया है और transitive भी शो कर दिया है इसलिए क्या हो जाएगा इसलिए हम बोल सकते हैं therefore R is an equivalence relation R क्या हो जाएगा आपका equivalence relation हो जाएगा equivalence relation अब बच्चो इस question के second part को समझते है second part में क्या दिया है कि further show that the set of all points related to the point P not equal to 00 is the circle passes through P with origin as center मतलब यह बोल रहा है कि जो एक point है P 00 नहीं होना चाहिए मतलब कि origin को छोड़के जो point P है आपका वो उन सब points की अगर distance से में तो वो एक circle form करेगा यह अपने को show करना है देखे कि इस तरीके से इसको हम समय लेते हैं तो यह suppose आपके पास में एक point है origin अब यह बोल रहे हैं कि इस ओरिएंस एक पॉइंट P है ठीक है यह कितने भी एक fix distance पर होगा suppose यहां से यहां तक कि जो distance है वो अपन ने माल लिया कि के distance पर है कितने distance पर है के distance पर है तो जितने भी point जो है के distance पर होंगे वो मिलके circle form करेंगे तो देखिए यह point हमने बनाया यह point यह point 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 ऐसे करके हम जो है sorry यह थोड़ा मेरा circle अच्छा नहीं बना तो यह अगर हम इस तरीके से सारे points बनाए जो क्या हो एक equal distance पर हों तो यह मिलके क्या form करेगा एक circle form करेगा है ना आप मेरे figure मेरा थोड़ा सा खराब बनाए बट भावनों को समझिए तो क्या है कि जो 0 से P की distance है इतनी ही distance पर जितने point origin से होंगे वो सब मिलके circle form करेंगे तो yes वो सारे point मिलके हमारे circle को form करेंगे बस condition क्या है कि P जो है वो 0 0 नहीं होना चीए अगर 0 0 होगा तो क्या होगा वो origin पर लाए करेगा है ना तो इसलिए वो P 0 0 नहीं होना चीए मतलब origin पर नहीं होना चीए इसके अलाव कहीं पर जो point P होगा वो सब मिलके points क्या form करेंगे वो सारे equivalence points मिलके हमको एक circle form करेंगे जो कहां से इसका center क्या होगा origin होगा अब इसको हम statement में किस तरीके से लिखेंगे वो देख ले तो बच्चों है इसका statement में यहां पर लिख दिया है तो किस तरीके से हम इसको लिखेंगे तो the set of all points related to P not equal to 0 0 will be those distance from the origin is same लगता को इस लिखने mister key will be those points यहां पर points आएगा will be those points whose distance whose distance from the origin is the same मतलब कि आप देखिए यहां पर कि जितने भी point P से related होंगे वो सब क्या होंगे वो सारे points होंगे जिनकी origin से distance same होगी जैसे suppose मालों यहां पर एक point Q है तो वो Q point क्या होगा उसकी इस origin से distance equal होगी एक point हमने r लिया वो भी क्या होगा यहां पर equal distance पर होगा मतलब इसकी distance भी k इसकी distance भी k तो जितने भी point होंगे इस circle पर वो सब क्या होगे? equal distance पर होगे और एक और चीसीज़ है कि यह circle कहां से pass होगा P से pass होगा ठीक है तो हमने एक लिख statement में लिख दिया, the set of all points, the set of all points related to P not equal to 00 will be those points whose distance from the origin is same and hence this set of the points from a circle with the center as the origin and this circle passes through point P, मतलब कि क्या है, कि जो आपका set बनेगा, तो यह set क्या होगा, तो set of points form से circle, यह जो set होगा आपका, वो मिलके एक circle form करेगा, जिसका center origin होगा और वो point P से pass होगा, देखिए बच्छा, question number 12, 12 में क्या दिया है, show that the relation are defined in the set A of all triangles as R is equal to T1, T2, such that T1 is similar to T2, is equivalence relation, मतलब हमारे पास में क्या दिया है, एक set दिया है, जो set के अंदर क्या है, हो सारे triangles है, और relation यह दिया हुआ है, कि T1, T2 होगे, कि T1 is similar to T2, कि इस relation में T1 और T2 जितने triangles होगे, वो सारे क्या होना चाहिए, similar होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद आगे हमसे बोला गया है, consider three right angle triangles, T1 with side 3, 4, 5, T2 with side 5, 12, 13, and T3 with side 6, 8, 10, which triangles among T1, T2, T3 are related, तो इसके बाद हमसे बोल रहे हैं, कि आप जो है, तीन right triangle consider करिए, एक T1, जिसके sides क्या क्या होंगी, 3, 4, 5, दूसरा triangle T2 होगा, जिसके side होगी 5, 12, 13, और third triangle T3, जिसके side है 6, 8, 10, और फिर अपने को बताना है, इन तीनों triangle में से कौन सा आपस में relate करेगा, ओके, तो सबसे पहले तो हम हमारे इस question को दो part में divide कर लेते हैं, पहले हम इसको equivalence relation show करते हैं, उसके बाद हम इसके नीचे की कहानी को समझेंगे, तो बच्चों, यह हमाँ पास एक set A हो गया है, जिसके अंदर सारे triangles present हैं, और उसके बाद में हमाँ पास relation R दिया हुआ है, किस तरीके से दिया है relation R, तो relation R यह दिया हुआ है कि T1, T2, such that T1 is similar to T2, अब देखें सबसे पहले हम इसको check करते हैं कि क्या यह reflexive है या नहीं है, तो अब हमको मालूम है कि reflexive के लिए क्या condition होगी, यही condition होगी कि T1 और T1, R से बिलोंग करना चाहिए, ओके, तो T1 और T1 R से बिलोंग कर सकता है क्या, तो देखें, condition यहीं कि T1 और T2 similar होना चाहिए, मतलग कि T2 की जगे भी अपने पास T1 है, तो T1 ही similar to T1 होना चाहिए, तो अपने को मालूम है कोई भी triangle है वो अपने आपका तो similar होता ही है, होगा ना भाई, तो हर triangle अपने आपका similar होता है, इसलिए यह T1, T1 इस relation R से बिलोंग करेंगे, तो इसलिए R हमारा क्या होगा, reflexive हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि since every triangle is similar to itself, हर triangle अपने आपका similar होता है, इसलिए क्या होगा, therefore R is reflexive, R आपका reflexive हो जाएगा, तो देखें बहुत simple था, हमने reflexive समझ लिया, अब हम check करते हैं, transitive, sorry symmetric, तो symmetric के लिए हम क्या मान लेंगे अब, कि let T1 और T2, यह दो triangle हैं, जो R से बिलोंग कर रहे हैं, तो T1, T2 अगर R से बिलोंग कर रहे हैं, इसका मतलब यह हुआ कि T1 is similar to T2, T1, T2 का similar होगा, तो हम यह भी तो बोल सकते हैं कि T2 is similar of T1, इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, तो हम इसको इसको इस से लिख देंगे, T2 is similar to T1, अब देखें, जब T2 is similar to T1 है, इसका मतलब यह हमारे relation की condition को fulfill कर रहा है, तो हम यह भी बोल सकते हैं कि T2 और T1 जो है, वो R से बिलोंग करेंगे, करेंगे न भाई, जब T1, T2 के similar है, तो उसका उल्टा भी तो सही होगा ना, T2 और T1 भी similar होगे, अब देखें, R और R inverse, दोनों ही यहाँ पर क्या है, present हैं सेट में, तो इसलिए हम बोल देंगे, therefore R is symmetric, इसलिए R हमारा क्या होगा, symmetric हो जाएगा, अब हम चेक करते हैं, ट्रांजेटिव के लिए, तो ट्रांजेटिव के लिए हम क्या करेंगे, तो हम माल लेते हैं कि, let T1, T2, अब यहाँ पर हमको तीन सेट लेना पड़ेंगे, तो हमने पहले मालना T1, T2, और T2, T3, यह तीनों सेट क्या हो रहे हैं, R से belong कर रहे हैं, मतलब T1, T2 भी R से belong कर रहा है, और T2, T3 भी R से belong कर रहा है, तो T1, T2, R से belong कर रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ है, इसका मतलब यह हुआ कि, T1 जो है, वो T2 के similar है, मतलब T1 is similar to T2, बास मने आ रहे हैं, और फिर यहाँ पर दीखे, T2, T3 भी R से belong कर रहा है, इसका मतलब कि हम इसको बोल सकते हैं कि, T2 is similar, इसका मतलब यह हुआ कि, T1 और T3 भी आपस में similar होंगे, तो हम इसको बोल देंगे, कि T1 is similar to T3, अब जब T1 और T3 हमारा similar हो गया, तो इसका मतलब है, कि हम इसको बोल सकते हैं कि, T1 और T3 हमारे relation से belong करेंगे, क्योंकि यह हमारी condition को fulfill कर रहा है, तो T1, T3 भी अगर इस relation में हैं, तो इसका मतलब यह क्या हुआ, हमारा set क्या हो जाएगा, तो R is transitive, R आपका transitive हो जाएगा, अब यह set हमारा reflexive भी है, symmetric भी है और transitive है, इसलिए हम इसको equivalence relation बोल सकते हैं, इसलिए क्या हो जाएगा, therefore R is an equivalence relation, इसलिए R हमारा equivalence relation होगा, अब बच्चों इसमें second part को इसको समझते हैं, second part में क्या दिया हमें, आपस में 3 triangles दिये हुए हैं, T1 जिसकी side है 3, 4, 5, T2 जिसकी side है 5, 12, 13, और T3 जिसकी side है 6, 8, 10, ओके, अब यह बोलाए कि पता करिये, यह आपस में 3ो triangle में से, कौन से triangles जो हैं, वो आपस में relate करेंगे, अब देखिए, relation के हमारी condition क्या थी, relation की condition यही दियूई थी question में, की triangle क्या होना चाहिए, similar होना चाहिए, अब देखो थोड़ा सा पीछे अपने आपको ले जाए, previous classes में, और देखिए कि हमने जो है, 2 triangle similar की condition क्या पड़ी थी, तो हमने देखा था कि अगर sides का ratio अगर same होता है, तो triangles क्या होंगे आपके, similar होंगे, तो हम यहाँ पर देखते किन दो triangles की sides का ratio same है, तो देखिए, अगर हम यहाँ पर इन दोनों को check करते हैं पिले, T1, T2 को, तो क्या होगा इसकी sides का ratio, 3 by 5, यह होगा, 3 by 5, 4 by 12, और 5 by 13, तो क्या इनका ratio same आ रहा है, तो इनका ratio same नहीं आ रहा है, इसका मतलब T1 और T2 तो आपस में, जो है, relate नहीं कर पाएंगे, है ना, तो यह तो आपस में relate नहीं करेंगे, अब हम check करते हैं T1 और T3 को, क्या यह आपस में relate कर रहे हैं, तो देखिए T1 क्या होगा, sides का ratio 3 by 6, इधर हम करेंगे तो 4 by 8, इसकी side का ratio निकालेंगे तो 5 by 10, अब इसको आप cut short करके देखिए, 1 by 2, यह भी हो जाएगा, 1 by 2, और यह भी हो जाएगा आपका, 1 by 2, तो इसका मतलब की sides का ratio कितना आ रहा है, सब का ratio आ रहा है आपका 1 by 2, मतलब की तीनो sides क्या हैं, सेम ratio में, इसका मतलब यह होगा कि जो आपका triangle T1 है, वो similar हो जाएगा triangle T3 के, और अगर यह similar है, तो यह हमारा relation को fulfill कर रहा है, तो इसलिए हम बोल देंगे कि T1 is related to T3, question number 13, तो देखें बच्चो, question number 13 में क्या दिया है, show that the relation R defined in the set A of all polygons, as R is equal to P1, P2, such that P1 and P2 have same number of sides, मतलब यह दिया है कि हमारे पास एक set A है, जिसमें polygons present है, उसमें सारे polygons present है, और relation R इस तरीके से दिया हुआ है, कि P1 और P2 में, जो दोनों आपके P1, P2 होंगे, वो same number of sides होना चाहिए, फिर हमको show करना है कि is an equivalence relation, उसके बाद बोल रहे हैं question में, what is the set of all elements in A, related to the right angle triangle T, with side 3, 4, 5, बहलाँ फिर हमको यह बताना है, कि एक right triangle है, relations आपको यहाँ पे, कितने elements यहाँ पे उसमें present होंगे, चलिए तो पहले हम इसको equivalence relation चो करते हैं, फिर हम इसके आगे के पार्ट को समझेंगे, तो बच्चों, यह हमाई पास में set A हो गया है, set A में सारे polygons प्रेजेंट हैं, और relation ही हमने यहाँ पे लिख दिया है, अब इसको check करते हैं सबसे पहले, कि क्या है reflexive है या नहीं है, तो देखिए reflexive की condition क्या होना चाहिए, अगर P1, P1 इस relation में belong करेंगे, तो यह अपना reflexive हो चाहेगा, तो देखिए, condition है, relation की P1 and P2 have same number of sides, मतलब कि जो polygon होना चाहिए P1, तो उसमें same number of sides होना चाहिए, तो देखिए P1, P1 आपस में बिल्कुल relate कर पाएंगे, क्यों, क्योंकि अगर हम एक same polygon की बात करें, तो उसमें तो same number of sides होगी न, मतलब जो same figure है, उसमें तो same number of sides present होना ही है, क्योंकि अभी हम सिर्फ बात P1, P1 की कर रहें, P2 तो अभी हमारा यहां पे कुछ ही ही नहीं, तो इसलिए हम बोल देंगे, कि as same polygon, जिस polygon की बात कर रहें, उसकी sides तो same रहनी ही वाली है, तो same polygon have same number of sides, इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए हम बोल सकते हैं, कि P1, P2 जो है, sorry, P1, P1, R से belong कर रहा है, अब यह अगर P1, P1, R से belong कर रहा है, इसका मतलब R क्या होगे आपका, तो हम बोल देंगे R is reflexive, तो method जो अभी तक हम लिखते आएं, उसी pattern में आपको यहां पे, इसको solve कर देना है, अब देखें, second हम check करते हैं, इसको symmetric, symmetric के लिए क्या करेंगे, तो हम symmetric के लिए लिखते हैं, कि let P1, P2, यह हमारा जो है R से belong कर रहा है, अब P1, P2 अगर R से belong कर रहा है, तो इसका मतलब यह हुआ, कि P1 and P2 दोनों की same sides होगी, मतलब है, same number of sides, same number of sides, तो P1, P2 की अगर same number of sides है, तो उसका उल्टा भी तो हम बोल सकते हैं, P2 और P1 उनकी भी same number of sides होगी, तो इसको हम इस तरीके से लिख देंगे, कि P2 and P1 have same number of sides, have same number of sides, अब देखें, जब P1 और P2, और साथ में P2 और P1, दोनों की same number of sides है, तो इसका मतलब यह हुआ कि जो हमारा P2 और P1 है, वो भी तो इस relation से बिलोंग करेगा, है ना, तो जब P1, P2, R से बिलोंग कर रहा है, और उसका inverse P2 और P1 भी R से बिलोंग कर रहा है, यह हमने show कर दिया, तो इसलिए हमारा set क्या हो जाएगा, इसलिए हमारा relation क्या होगा है, तो इसलिए हम बोलेंगे R is symmetric, R हमारा symmetric हो जाएगा, हमने बोल दिया, R आपका symmetric है, अब check करते हैं transitive के लिए, तो क्या लिखेंगे transitive के लिए, तो हम सबसे पहले माल लेते हैं कि late P1, P2, यह दोनों R से बिलोंग कर रहा है, P1 and P2 have same number of sides, तो यह statement लिख देता हूँ मैं, तो बच्चों, यह statement मैं लिख दिया, तो क्या होगा, देखें, P1, P2, R से बिलोंग कर रहा है, मतलब P1 और P2 की same number of sides होगी, साथ में P2 और P3 भी R से बिलोंग कर रहा है, तो P2 और P3 की भी same number of sides होगी, तो दोनों मैंने यहाँ पे statement लिख दिया है, कि P1, P2 have same number of sides, और P2 and P3 have same number of sides, अब देखें, P1 और P2 की भी side बराबर है, P2, P3 की side बराबर है, तो इसलिए P1 और P3 की sides क्या होगी, इक्वल ही होगी, तो इसलिए हमने यहाँ पे यहाँ भी लिख दिया, P1 और P3 हो same number of sides, और जब P1 और P3 की same number of sides है, मतलब यह हमारा relation से बिलोंग कर रहा है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि P1 और P3, दोनों क्या होंगे आपके, R से बिलोंग करेंगे, अब देखें यह उस form में आगया ना, A, B, B, C और A, C, तीनों ही हमारे R में present हो रहे हैं, तो इसलिए हम बोल देंगे, R is transitive, R हमारा transitive हो गया, अब देखें हमने इस relation को reflexive, symmetric और transitive, तीनों ही show कर दिया है, इसलिए R क्या हो जाएगा आपका, हम बोल देंगे R is equivalence, तो R आपका एक equivalence relation होगा, अब इसके second part को समझते हैं, second part में क्या दिया है हमारे pass में, तो second part में हमसे बोलना कि एक हमारे pass में right triangle है, suppose यह right triangle इसकी side से 3, 4, 5, अब बोलें कि बताओ, इस triangle से कितने जो elements होगे, वो relate करेंगे, जो इस state में present होगे, तो देखें, हमारा relation क्या दिया है, P1, P2 have same number of sides, मतलब कि इस relation में वो सारे polygons आएंगे, जिसकी same number of side है, तो देखें, अब यहाँ पर यह triangle भी आओँ है हमारे pass में, तो इसमें जितने भी triangle होगे, इस polygon में, वो सारे इस से relate करेंगे, अब चाहे वो equivalence triangle हो, चाहे escalant triangle हो, चाहे कोई साथ भी triangle हो, सारे triangles जो हैं इसमें relate करेंगे, जरूए नहीं कि वो right triangle ही होना चाहिए, कोई साथ भी triangle होगा, बस उसकी three sides होना चाहिए, तो three sides वाला हमारा triangle ही होगा, तो इसलिए हम बोल देंगे यहाँ पर, कि all triangles are in the relation, अब इसको हम लिख देते हैं statement में, तो बच्चों यह statement हमने लिख दिया, क्या लिखेंगे, the set of all elements in A, related to triangle T, is the set of all triangles, कि जो भी हमारा इसमें set A के elements होंगे, जो हमारे triangle T से relate करेंगे, वो क्या होंगे, सारे ही triangles होंगे, अब देखें बच्चों, question number 14, 14 question में आपास दिया है, कि let L be the set of all lines in XY plane, and R be the relation in L, defined as R is equal to L1 L2, such that L1 is parallel to L2, so that R is an equivalence relation, मतलब क्या दिया हमारे पास में, कि एक set दिया हुआ है, उस set में हमारे पास L lines, उस set में जो है, lines present है, जो कि XY plane में लाई करेंगे, और relation इस तरीके से दिया हुआ है, कि जो L1 line है, वो L2 के parallel होना चाहिए, और हमको show करना है, कि एक equivalence relation है, उसके बाद हमको यह show करना है, कि जितने set, मतलब की कितने lines, जो है उस set में present होंगी, जो इस line को relate करी है, equation दियू है line की, Y is equal to 2X plus 4, चलिए, तो अब हम question solve करते हैं, तो यहाँ पर हमने, set L दिया हुआ है हमारे पास में, जिसमें हमारे पास all lines in XY plane, यह सारी set L में present है, और relation दिया हुआ था, L1, L2, such that L1 is parallel to L2, अब देखिए, सबसे पेले हम चेक करते हैं, reflexive, तो reflexive के लिए condition क्या है, यह यह, कि अगर L1, L1 इस relation में belong करेगा, तो यह reflexive होगा, ओके, तो क्या L1, L1 इस relation में belong कर रहा है, तो देखिए, हर line अपने आपके parallel तो होती ही है, है ना, इसलिए L1 और L1 क्या होगा, इस relation में belong करेगा, तो हम बोल सकते हैं, कि अगर इस एनी लाइन, कोई भी लाइन होगी, वो क्या होगी, इस parallel to itself, हर लाइन अपने आपकी parallel होती ही है, इसलिए L1, L1 इस relation में belong कर रहा है, तो जब यह इस में belong कर रहा है, तो हम बोल देंगे कि, आर जो है, आपका क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्सी हो जाएगा, अब इसकी बाद हम चेक करते हैं, symmetric के लिए, तो देखे, symmetric के लिए हम क्या करते थे, हम suppose माल लेते हैं, कि let L1 और L2 इस relation में belong कर रहा है, तो अगर इस relation में belong कर रहा है, इसका मतलब यह हुआ कि L1 is parallel to L2, L1 L2 के parallel है, अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कि L2 is parallel to L1, जब L1 L2 के parallel है, तो उसका उल्टा भी सही होगा, L2 भी L1 के parallel होगी, तो जब L2 is parallel to L1 है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि जो आपका L2 और L1 है, वो क्या होंगे, वो belong करेंगे R से, अब देखिए जब R और R inverse दोनों ही यहाँ पे present है, तो यह क्या हो जाएगा आपका, symmetric, इसलिए हम बोल देंगे, therefore R is symmetric, R आपका symmetric होगा, अब चेक करते हैं, ट्रांजेटिव के लिए, तो ट्रांजेटिव के लिए हम क्या suppose कर लेते हैं, हम माल लेते हैं कि let, L1, L2 और L2, L3, यह क्या करना चाहिए हमारा, R से belong करना चाहिए, तो यह हमने R से belong करा दिया, अब देखिए L1, L2 अगर R से belong कर रहा है, इसका मतलब है कि L1 is parallel to L2, और L2, L3 भी R से belong कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा, L2 is parallel to L3, अब L1, L2 के parallel हैं, और L2, L3 के parallel हैं, तो हम बोल सकते हैं कि L1, L3 भी parallel होगे, इसलिए हम लिख देंगे यहाँ पर L1 is parallel to L3, और जब L1, L3 parallel हैं, तो इसका मतलब यह relation की condition को fulfill कर रहा है, तो इसका मतलब यह हुआ कि जो L1, L3 हैं, यह भी जो है relation से belong करेगा, अब जब L1, L3 relation से belong कर रहा है, तो हम बोलेंगे therefore R is transitive, R हमारा transitive हो जाएगा, और जब यह relation हमारा reflexive, symmetric और transitive तीनों हैं, तो इसको हम equivalence relation भी बोल सकते हैं, तो इसलिए हो जाएगा आपका therefore, R is an equivalence relation, अब बच्चो देखो, second चीज जो question में हमको बोला गया था, वो यह बोला गया था कि एक line है, जिसकी equation है y is equal to 2x plus 4, और यह बताना है कि इस set में कितनी lines जो हैं, वो इससे relate करेंगी, तो देखो, हमाई पास यह equation है, अब हमाई पास equation के एक general form क्या होता है, y is equal to mx plus c, इस form में होता है, तो देखें, यहाँ पे हमारे slope की value कितनी है, m क्या represent करता है, slope को represent करता है, तो इस equation में हमाँ slope कितना मिल रहा है, 2 हमारे पास slope हो गया, यहाँ पे 2 अब हमारा क्या हो गया? slope is equal to 2 तो aim की value कितनी मिल रही है आपको यहाँ पे slope मतलब aim क्या represent कर रहा है? 2 को तो इसका मतलब है कि इस relation में, इस set में वो सारी lines relate करेंगी जिनका slope कितना होगा? 2 होगा तो हमारा general form क्या हो जाएगा equation का y is equal to तो जितनी भी lines जो है जिनका slope 2 होगा वो सारी lines हमारी इस line को relate करेंगी तो अब हम इसको statement के form में लिख देते हैं तो उसका statement इस तरीकी से होगा the set of all lines related to the given line is given by y is equal to 2x plus c where c belongs to r यहाँ पे c जो है आपका r से belong करना चाहिए question number 15 15 में देखिए हमाँ पास हमें एक set दिया हुआ है जिसमें element है 1,2,3,4 और यह relation दिया हुआ है अब बताना ही है हमाँ पास कुछ options दिये हुए 4 options इनमें से सही option क्या है तो पहले हम check कर लेते हैं कि क्या reflexive है या नहीं है तो देखिए reflexive के लिए क्या condition होती है reflexive होगा ठीक है अब check करते हैं हम symmetric तो symmetric के लिए जैसे 1,2 दिया है तो 2,1 यहां present है क्या तो देखिए 1,2 2,1 हमको यहां कहीं पे भी नहीं दिखाई दे रहा है इसका मतलब यह symmetric नहीं है ठीक है अब transitive check करते हैं तो देखिए transitive के लिए हमने यहां पे ले लिया यह 1,3 ओके 1,3 दिया हुआ है और दूसरा हम ले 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 थे 3,2 तो यह A,B,B,C के form में है तो अब यहां पे AC भी present होना चाहिए मतलब 1,2 present होना चाहिए तो check करो कहीं 1,2 present है तो देखिए 1,2 present है इसलिए क्या होगा यह transitive होगा तो इसका मतलब आप देखते हैं सही option क्या है आपका तो R is reflexive and symmetric but not transitive रोंगे R is reflexive and transitive but not symmetric तो option number B हमारा सही answer होगा तो आप B को tick कर लिजे देखिए बच्चों number 16 16 में क्या दिया हमारे पास में एक set N दिया हुआ है जिसमें natural numbers है और relation दिया है AB such that A is equal to B minus 2 where B is greater than 6 B की value 6 से बड़ी होना चाहिए तो इसके हम एक relation लिखके देख लेते हैं पहले फिर हम इसका सही option पता करेंगे तो हमारे पास एक set N हो गया जिसमें natural numbers है 1 से लेकिए infinity तक यह relation दिया हुआ है तो equation थी आपकी A is equal to B minus 2 यह इसको हम rearrange कर दें इस minus 2 को इस side ले जाएंगे तो यह जाएका B is equal to A plus 2 अब यहां आप A की value put करते जाहिए बस condition यह है कि B की value जो है आपका 6 से greater होना चाहिए तो इसका मतलब हम A की value क्या put करें सबसे पहले हम A की value 5 put करते हैं क्योंकि 5 plus 2 कितना होगा 7 तब ही जाके हमको 6 से बड़ा number मिलेगा तो पहला pair बन रहा है आपका 5 और 7 फिर दूसरा क्या होगा A की जगे आप 6 रखके देखिए तो आपको मिलेगा 6 plus 2 8 फिर आप रखिए हैं आपे 7 तो 7 plus 2 9 फिर 8 8 plus 2 10 इस तरीके से आपको ये pair मिलते जाएंगे अब हम option चेक करते हैं choose the correct answer तो देखिए सबसे पहले क्या 2 और 4 इस relation में belong कर रहा है तो देखिए इस relation में कहीं 2 और 4 आ रहा है तो first option तो होगा नहीं क्योंकि 2 और 4 इसमें आए गए नहीं क्योंकि आपका A ही 5 से start हो रहा है फिर देखिए 3 और 8 3 और 8 भी कहीं आ रहा है इसमें नहीं आ रहा है क्योंकि 3 तो 5 से छोटा है भी तो इसमें आया नहीं है फिर 6 और 8 तो देखिए 6 और 8 इसमें belong कर रहा है तो इसलिए आपका सही option क्या होगा? C. Thank you.